नमस्कार फ्रेंड, टॉपिक है डिस्कशन के लिए हमारे पास कि भारतीय संविधान या इंडियन Constitution में कितने अनुच्छेद या आर्टिकल हैं। हम सभी जानते हैं कि आर्टिकल जो है वो 395 है, 396 जो कोई भी आर्टिकल नहीं है। फिर भी ये कहा जाता है कि 460 या अभी 470 जो आर्टिकल्स हैं। तो यहाँ पर ये 460 इसलिए हो गए क्योंकि जो एक्सटेंडेड आर्टिकल है, जैसे कि आर्टिकल 21 है उसका 21 ए है, तो जो 21 ए है उसको भी काउंट करके ये 460 पहले थे, अभी 470 है। बट फिर भी एग्जैक्टली कितने हैं इसको लेकर हम ये डिस्कशन करेंगे। और ये जो डिस्कशन होगी हमारी, ये आज जितना भी हमारे पास इंफॉर्मेशन है उसके आधार पर होगी। आने वाले समय में आर्टिकल जो है वो बढ़ भी सकते हैं और कम भी हो सकते हैं, पर आज यानी कि इस वीडियो के रिलीज पर कितने आर्टिकल हैं उसको हम देखेंगे। एक बात और इसमें मैं ऐड करना चाहूँगा कि हम ये कहें कि भारतीय संविधान में कितने आर्टिकल हैं, उसकी बजाय हम ये कहेंगे कि भारतीय संविधान में कितने वैध या वैलिड आर्टिकल्स हैं, यानी कि वो आर्टिकल जो कि आज इफेक्टिव हैं और जिनको सुप्रीम कोर्ट के द्वारा स्ट्रक डाउन नहीं किया गया है। तो सबसे पहले पार्ट नंबर वन है जिसमें कि हमारे पास चार यानी फोर वैलिड आर्टिकल हैं। पार्ट नंबर टू जो है उसमें हमारे पास सात वैलिड आर्टिकल हैं। पार्ट नंबर थ्री जो है उसमें हमारे पास सत्ताईस वैलिड आर्टिकल हैं। पार्ट नंबर फोर में हमारे पास बीस वैलिड आर्टिकल हैं। पार्ट नंबर फोर ए जो है उसमें हमारे पास एक वैलिड आर्टिकल है। पार्ट नंबर फाइव में हमारे पास 102 यानी 102 वैलिड आर्टिकल है। पार्ट नंबर सिक्स जो है उसमें हमारे पास 88 वैलिड आर्टिकल है। पार्ट नंबर जो सेवन है उसमें हमारे पास कोई भी वैलिड आर्टिकल नहीं है। पार्ट नंबर एट जो है उसमें हमारे पास सात वैलिड आर्टिकल है। पार्ट नंबर नाइन में हमारे पास सोलह वैलिड आर्टिकल है। पार्ट नंबर नाइन ए जो है उसमें हमारे पास अठारह वैलिड आर्टिकल है। पार्ट नंबर नाइन बी जो है उसमें हमारे पास तेरह वैलिड आर्टिकल है। पार्ट जो टेन है उसमें हमारे पास दो वैलिड आर्टिकल हैं। पार्ट इलेवन जो है उसमें हमारे पास बीस वैलिड आर्टिकल हैं। पार्ट ट्वेल्व जो है उसमें हमारे पास थर्टी एट वैलिड आर्टिकल हैं। पार्ट थर्टीन जो है उसमें हमारे पास सिक्स वैलिड आर्टिकल हैं। पार्ट फोर्टीन जो है उसमें हमारे पास सिक्सटीन वैलिड आर्टिकल हैं। पार्ट फोर्टीन ए जो है उसमें हमारे पास दो वैलिड आर्टिकल हैं। पार्ट फिफ्टीन जो है उसमें हमारे पास छः वैलिड आर्टिकल हैं। पार्ट सिक्सटीन जो है उसमें हमारे पास सिक्सटीन ही वैलिड आर्टिकल हैं। पार्ट सेवनटीन जो है उसमें हमारे पास इलेवन वैलिड आर्टिकल हैं। पार्ट जो एटीन है उसमें हमारे पास टेन वैलिड आर्टिकल हैं। पार्ट जो नाइनटीन है उसमें हमारे पास नाइन वैलिड आर्टिकल हैं। पार्ट ट्वेंटी जो है उसमें हमारे पास एक वैलिड यानी वन वैलिड आर्टिकल है। पार्ट जो ट्वेंटी वन है उसमें हमारे पास ट्वेंटी थ्री वैलिड आर्टिकल हैं और पार्ट ट्वेंटी टू जो है उसमें हमारे पास फोर वैलिड आर्टिकल हैं। तो इस तरह से हम जितने भी आर्टिकल मैंने आपको बताए हैं, जितने पार्ट्स में हैं, इन सबको प्लस करें तो जो फिगर एग्जैक्ट बनता है हमारे पास वो है 467 यानी चार सौ सतासठ वैलिड वैध आर्टिकल हैं भारतीय संविधान में। फ्यूचर में ये आर्टिकल बढ़ भी सकते हैं और कम भी हो सकते हैं, पर आज की तारीख में ये जो आर्टिकल हैं वो 467 है। यहाँ पर दोस्तों हमने तीन आर्टिकल को काउंट नहीं किया है, वो है 124 ए, 124 बी, 124 सी। इनको काउंट नहीं करने का कारण यह है कि इनको सुप्रीम कोर्ट के द्वारा स्ट्रक डाउन कर दिया गया था। और साथ ही इसमें पार्ट नंबर 14 ए जो है उसको भी मेंशन करना चाहूँगा, जिसके कि आर्टिकल 323 ए, 323 बी है। अब इनको जो है वो स्ट्रक डाउन कुछ लिमिटेड एक्सटेंट तक किया गया है, यानी इनके कुछ पार्ट को स्ट्रक डाउन किया गया है, पूरी तरह से इनको स्ट्रक डाउन नहीं किया गया है, इसलिए इनको हम वैलिड आर्टिकल की कैटेगरी में रख सकते हैं।